आज हम आपके सामने एक प्रैक्टिकली वीडियो लेके आए हैं। ये देखिए, भैंस दिखाई दे रही है, इसको आप देखिए, हम इसको चला के दिखाते हैं। देखिए, एक पैर से लंगड़ा कर चल रही है, एक पैर से चलने में बहुत ही दिक्कत आ रही है। साथियों, इस तरीके की बीमारी हमें बहुत ज़्यादा मिलती है। देखिए, पशु कभी एक पैर से लंगड़ा कर चलता है, कभी दोनों पैरों से लंगड़ा कर चलता है। ये देखिए, अकड़न जकड़न के केस ऐसे हमें बहुत सारे देखने को मिलते हैं। साथियों, क्या केस है, क्या डिजीज़ है, क्या डायग्नोस करना है और आप इसका क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं। देखिए, इस भैंस को आप देखिए, इस तरीके से लंगड़ा कर चल रही है। साथियों, हम प्रैक्टिकली वीडियो लेके आते हैं, इसका क्या ट्रीटमेंट करना है हम इसमें आज डिटेल से जानेंगे, तो बने रहे आप इस वीडियो में अंत तक। यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथियों, आज हम बात करेंगे लंगड़ाहट की, पशुओं में लंगड़ाहट। आपको पता है कि आपने ऐसे बहुत सारे केस देखे होंगे, इस तरीके से पशु लंगड़ा कर चलता है, कभी अगले एक पैर से चलता है तो कभी दोनों पैरों से चलता है। ऐसे हमें कई सारे पशुओं में देखने को मिलते हैं। ये देखिए, इस तरीके से पशुओं में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। पशु कभी-कभी चारा बंद कर देता है। इस भैंस ने बिल्कुल चारा दाना पानी बिल्कुल बंद कर दिया है। हम यहाँ पर ट्रीटमेंट करने गए हैं, इसका डायग्नोस करेंगे। साथियों, सबसे पहले हमने इसके पैर को देखा है, पैर को साफ करा है पानी से, और कहाँ पहले हमें पैर को देखना है कहीं कील पत्थर कंकर तो नहीं चुभ गया है। इसके बाद हमें पशु मालिक से ऐसे केस में केस हिस्ट्री लेना बहुत ही ज़रूरी है। केस हिस्ट्री के रूप में हमें लेना है कहीं पशु दूसरे पशु से लड़ा तो नहीं था साथियों, या कहीं गड्ढे में पेड़ तो नहीं डाल डाल दिया था, या गड्ढे में गिर तो नहीं गया था। पशु मालिक से ये भी केस हिस्ट्री लेनी है कि ये पशु को चराने ले जाते हैं, कहीं कंकर पत्थर ऐसी नुकीली जगह तो नहीं ले जाता है। ये सारी केस हिस्ट्री के द्वारा ही हम ऐसे पशुओं का डायग्नोस कर सकते हैं। साथियों, ये कोई बड़ी गंभीर बीमारी नहीं रहती है। ये या तो पशुओं के पैर में कुछ चुभ जाता है या पशु कहीं गड्ढे में पैर गिर जाता है, इस कारण पशु देखिए इस तरीके से लंगड़ा कर चल रहा है। बहुत ज़्यादा लंगड़ाहट पशुओं में हमें देखने को मिलती है। और साथियों, ऐसे केस का डायग्नोस के द्वारा ही हम ठीक कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा हमें डायग्नोस की जरूरत नहीं रहती है, सिर्फ पशु मालिक ही इस बीमारी के बारे में हमें बता सकता है। और आपका डायग्नोस यदि सही है तो आप ऐसे केस को तुरंत ठीक कर लेंगे। हमने ऐसे बहुत सारे केस देखे हैं, बहुत सारे पशुओं को ठीक किया है। साथियों, ये केस थोड़ा सा ज़्यादा लंगड़ा कर चल रहा है, उसने इस कंडीशन में चारा दाना पानी सब बंद कर दिया है और पशु सीरियस हो चुका है। इसमें ज़्यादा दिक्कत आ रही है, पशु चल नहीं रहा है। जब पशु बैठ जाता है तो खड़े होने में भी दिक्कत देखने को मिल रही है। साथियों, ऐसे केस ये देखिए, अब हम इसका ट्रीटमेंट जानेंगे कि जब भी आपको फील्ड में पशु चाहे एक पैर में लंगड़ाहट हो या दोनों पैरों में हो, आप इसको बहुत आसानी से ठीक कर सकते हैं। साथियों, क्या है वह तरीका, तो हम आपको सबसे पहले इसमें बताते हैं। हमने इसमें पशुओं में जो डायग्नोस किया है वह है मोच का केस है, लंगड़ाहट का केस है। साथियों, तो इसमें हमें ज़्यादा महंगी दवाइयों को प्रयोग नहीं करना है। हम इसमें इंजेक्शन लगा रहे हैं न्यूरोकाइंड प्लस। न्यूरोकाइंड प्लस जो इंजेक्शन आता है ये हम 15 एमएल देंगे। इसके साथ में हम इसमें मेग्लूडाइन जो इंजेक्शन आता है ये हम 10 एमएल लगाएंगे। और साथियों, इसके साथ में हम एंटीबायोटिक इंजेक्शन देंगे। एंटीबायोटिक इंजेक्शन आप इंड्रोफ्लॉक्सासिन ले सकते हैं। हम इसमें इंड्रोफ्लॉक्सासिन 10 परसेंट वाला देंगे 20 एमएल, सिर्फ तीन इंजेक्शन देंगे। और साथियों, हम यह इंजेक्शन दो दिन तक लगाएंगे। आप देखेंगे कि दो दिन में पशु पूरी तरीके से रिकवर हो जाएगा। यदि थोड़ा बहुत लंगड़ाहट रहती है तो आप इसमें इंजेक्शन तीन दिन तक दे सकते हैं, कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो आप ये ट्रीटमेंट ऐसे केस में ज़रूर करें, क्योंकि ऐसे केस को ठीक करने के लिए हमने जो इंजेक्शन बताया है, इन इंजेक्शन का यदि आप समय से सही से प्रयोग करते हैं तो आप ऐसे केस को ठीक कर लेंगे और ऐसे केस को आसानी से ठीक किया जा सकता है। साथियों, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।